हेलो एब्रिवान गुड मॉर्निंग कैसे आप सब आज है थर्जडे और आज का व्लॉग में स्टार्ट करड़ी हूँ अभी सुवे सारे ग्यारा वज़े से आज भी बाहर वेदर काफी अच्छा है सुवे से बहुती बढ़िया मौसम है इतनी हवा चल रही है ना मदलो बारिश तो नहीं है आज सुवे से लेकिन काफी अच्छा हवा चल लिए तो टैक का पानी भी विलकुल एकदम ठंडा ठंडा था इसलिए मैंने सुझा ठंडा ठंडा पानी में नहां लेती हूँ इसलिए मैंने सुवे उठके आज नहा लिया हवा इतनी है ना कि आज कोई दोड हम लोग यह विंडो खोल नहीं पाड़े इतनी ज्यादा हवा है आप साथ आवाज सुन पाड़े होंगे पुड़ा एकतम जैसे भूत का आवाज नहीं होता है हूँ करके वैसा एक आवाज आ रहा है मैं फिर भी आपको एक बद दिखाते हूँ आज क्लाउड इसे उठके ना मूट से ही हो गया था मैंने सच ऐसा फील आ रहा था कि हम लोग वेस बंगॉल में है पूरा एकदम वैसा वेदर है यह दूसरा वाला बैलकेनी से वह एक बार दिखा देती हो देखिए है ना बहुत सुन्दर लग रहा है बहुत ही सुन्दर मतलब मैं बया भी नहीं कर सकती बहुत सुन्दर लग रहा है बहुत जोड से हवा चल रही है कुछ भी आज खोल के नहीं रख सकते विंडो अगेरा सब बंद कर देती हूं बहुत ही जादा हवा आ रही है आप लोग को सुनाई दे रहा है हवा कि आवास पड़ा ध्यान से सुनिये यह कीचें का दर्वाजा भी बंद कर के रखा है सीनाई इसे नहीं दिया देखिए मैंना लिटरिली जो स्टारटिंग में हम लोग यहां पर आये थे ना मैंना लिटरिली डर जाती थी कि ऐसा भूच ऐसा ओूूू। करके आवाज आता है और कभी कभी अगर सॉट उडाद का ओफिस होता था तो रात को अगर उसको आने में लेट होता था या फिर कुछ तो ऐसे आवाज में न मैं nutrely डर जाती थी मैं सको बार-बार फोन करती थी कि बता है यह बहुत ही भयानक एक आवाज ओरी हे तो marc कि हाँ इतने उपर है न तो इसी लिए यह आवाज होता है ड़ो मत कुछ नहीं यह आज पास जो बिल्डिंग है न उसमें हवा आके जब धक्का लगता है न उसके बाद फिर यह साउंड होता है बहुत ही ड़ावनी साउंड है अब भी बैठ जाती हूं दो तिन मिनिट के लि लेकिन सच बोलो तो मेरे आज साउंड के लिए आज का लंच बहुत ही जाजा स्पेशल है अब मेनू क्या है वो तो मैं आपको जरूर बताऊंगी लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि साउंड का इतना मूर्स्विंस हो रहा है न आप बिलिग नहीं कर सकते उसका इतना ज्य बढ़ा वोगो बोला था कि साउंड बोल रहा है कि अभी चावल बंद कर दो कुस दिं से चिकन मटन मचली बहुत खा लिया तो अभी चावल पूरा बंद कर दो सिर्शबजी और रोटी मना लो ठीक है तो पलसा हमारा बोई चल रहा था सबजी रोटी चल रहा था नौन दे तो सवारोग को पता है कि अगर वो मुझे बोलेगा मचली और करने के बारे में तो मैं अभीस लिए अलाओ नहीं करोंगी क्योंकि थास्टे है तो इसलिए मुझे बीना बोले उसने मचली और कर दिया ठीक है और क्या और किया उसमें हिल्षा वैसे तो अच्छी बारत है क् इसने मचली और कर दिया तो मैं माना करूंगी इसलिम दे बताया है तो फिर मचली वाला आके मुझे पॉल कर रहा है दस बजे बोल रहा है कि मैडम आपका मचली और था मैं नीचे ख़ड़ा हूँ उपर जाने नहीं दे रहा है आप आके ले चाहिए मैं तो सुनके शूप ह रिख्या कर दे काया हुँँप आरिख्यों कि में रागे ख़ड़ों कि परूंगी ति कांटी सिफल है लोकní और भोड़ाइंस प्रे रहा उपकुछा कर देना ूप नहीं कि भी नुस्ते ख़ड़ा göz तो ने की माचली वाला आगया है तो मस्ली के पार रहा है तो तो नीं वोई पेमेंट वगर वगरा सब कुछ कड़के वो आ गया, मैं खारा आपको बोई तो आज करें मच्री की ओर्डर किया थे, तो तो अज थस्टे है मच्री नहीं खाएंगे, और उपर से तुमने कल ही बोला कि रोटी और सब्सी बना हो, फिर मच्री की ओर्डर किया तो इस ब बनाना पड़ेगा, मच्री के साथ तो अपर चाओली बनाना पड़ेगा और भी मच्री ओर्डर किया उसने 1 kg की उपर, जो साइस है ना मच्री का 1 kg की ओपर, क्यूंकि बढ़ा होगा उसके अंदर अंदे होगे तो इसका असली टेस्ट जो है बो आता है, तो इसका असली त काफी बढ़ा है मच्री, तब 2-3 दिन तो लगेगा मच्री खातम करना है, मतलग 2-3 दिन तक पड़ी चाओल खाओ, फाइदा है क्या है, ना सपत लेने का, कि मैं सपत ले रहा हूँ, आज से चाओल बन, रिट्रेले उसन ऐसा किया था, कि मैं सपत लेके बोल रहा हूँ, आ कि मैं देखूंगी टिवी, टाइम भी हो गया है, काफी तो फीचर में जाके लेन पड़ी तर्यारी करी लेता है, सुबह के टाइम पे देखे गया था, तो इसलिए मैंने रख दिया था, नहीं तो फिर खड़ाब हो जाएगा पता नहीं का बनाऊंगी, तो ये देखिए, कोई जरूरत ही नहीं था इसका, एक्चली उसको ना बहुत पसंद है हिलशा, मैंने तो देखा भी नहीं खोल के कैसा आया है, अच्छा ही दिया लग रहा है, बहुत ही फ्रेश है, है ना, खून भी लगा, यहाँ पे खून भी लगा है, थोड़ा थोड़ा, देखके तो फ एक पीस के अंदर अंडा है, तो यह मेरा बहुत फेवरीट है, और सौड़ा भी बहुत फेवरीट है, टोटल शायद 8-9 पीस हुआ है, और इसके साथ हेड भी है, तो हेड तो कुछ और रेसिपी बनाओंगी, अब हिलशा का क्या बनाओंगी, वो देखती हो, लेकिन बहु को मैरिनेट करके रखा है, यह रेसिपी बहुत इजी है, इसमें कुछ नहीं, बस मैंने चार पीस मचली लिया है, और इसमें नमक, हल्दी और राई होती है ना, राई और हरी मिर्च को पेस्ट करके और थोरीसी सरसो के तेल, डाल के इसको मैंने आदा घंटा पहले आपके यहां पी ना बहुत अच्छा वेस बेंगयल जैसे चावल नहीं मिलता है, यहां का चावल को चलग होता है, की चालगो एखनकर जटाम आगया आनताम, बाजे चालटा की आनताम, सेथ्टो चाल सम्थिंग बोलते है, बुजिया चावल, बुजिया चावल, तो हम लो जब बासमती दुबर रास्ट यह जब से हमने ऑर्डर किया तब से इसी के फैन बन गया है तब से लोग यह जब लोग यह वाला चावल खाते हैं यह यह भाइव आपक यह शाया में कोई भी बैग नहीं आपक दो झांकर ईध्वर्ती होot प्लास्टिक बगरा आते हैं मार्केट से तो इसी को भी तो यूज करना चाहिए ना इसलिए मैं वह वह पेपर में खरीदी नहीं हूँ इसमें मेरा हो जाता है यह डाल देती हूं रस्बून के अंदर इसमें मैं सारे बूरा सब कुछ में फेंगती हूं पि इसको ले जाके ब अच्छी मिलना बहुत मुश्किल है मिलता तो है असा नहीं मिलता तो है लेकिन कुछी प्राइम पर ना काफी महंगा होता है और कुछ ताल पर महंगा देकर खरिगते भी हो लेकिन वह अर्जिनल वाला मचली आता नहीं है हिल्सा भी कभी कभी डूब्लिकेट आ जाता है अनोईटा आने के बाद हम लोग यह सेगंड टाइम हिल्सा का रहे है फर्स्ट टाइम एक बार लास्ट यह हमारी ममी पापा यह थे मॉन्सुन के सीजन में ही उस टाइल पे हमने और किया था और इस सीजन में अब हम फर्स्ट घा R topic weird to eat है लेग्या के लिए इख बलने का किया है कि सच में अवरे लिए लिट्रिली ऐसा है कि कुछ अक्छा मचली आ जाए ना ना तो देल को तसलिल हमिल जाती है कि कुछ तो खाड़े अच्छा वह रहते थे थे जो और यह पर अश्य अपर नहीं ह प्रॉट जागा वहाँ नहीं तो बहुत जागा आप गुमने के जागा तो बहुत साड़ा है लेकिन कोर्णा के चक्र में लोग अभी तक अई गए नहीं तो जाए पटाफट बात लिखाम करके खाना बनाना स्टाट कर देते हूं है तो अभी फिर सोड़ पोलेगा खाना नह लंज बन गया है यह चावल बना लिया और इसमें दाल है कलका और यह है इल्शा आज खाते टाइम तो बात नहीं करूंगे आप लोगों से आज तो सिर्फ रिशा एंज़ा करना है ठीक है तो जलिए लंज करने के की बार बार करते हैं अभी साम को साथ बज रहा है तो प्रहदे में थोड़ा पाणि डाल देते हैं यह बाहर जो हमारा वाहडा है है यह मेरा नहीं है ये हमारी बङल मेने जो रहता है देविया उनके है यह अभी है All vit इसलिए मैं उसके पौदे पर पानी दे रहिया है कि और पानी लगेगा नहीं होगा इतने में यहां से आने के बाद यहां पर हमारा चपल अपल सब कुछ रहता है और साथ में चिप के लिए भी होती है यहां पर यह देखिए बोलते-बोलते एक उपड़ है दिखाए रहा है यह है दिविया के घर यहां पर दिविया मुईत लिखा हुआ है न यह दिविया के घर है हमारे नेवर अंदर चले जाते हैं आज इतनी ज्यादा हवा है बाहर लुखी नहीं सकते और अभी मैं जाओंगी नीचे मुझे दही लाना है इसलिए लाइट बंद कर देती हूं सोड़ अभी जाने ही पाएगा क्योंकि अब इसका काम कर रहा है इसलिए मुझे जाना परेगा लाइट जहां भी जाओ लाइट जरूर बंद कर देना अगर लाइट बंद नहीं करोगे तो इलेक्रिसिटी बिल जादा आएगा इसलिए हमें सब जाओ लाइट फैन सब कुछ बंद कर दे जाना है उस और फसी जिस रूम में काम कर रहा है उस रूम का लाइट मैंने आन कर आप कर दिया है और बाकी का पूरा धर का मेंने लाइट इनकर चाहिए है बार भी है ना जमास दिसलिए मैंना और सोचते हैं छोड़ा साब करके आजाओंगी लेकिन पतना इतना टाइम होगा कि नहीं होता है थोड़ा सा वाप कर लोगी है टाइम के बड़ी प्रब्लम है अभी तो इतना काम भी नहीं, अभी टीशन पराने भी नहीं जाती हूं फिर भी टाइम का बहुत प्रॉबलम है, इतना भी चाहिए मैनेज़ पर मैनेज नहीं होता अभी भी यह मीचे से में आने के बाद घड़ पर आके मुझे बर्तन थोड़ना है अभी तक धुया नहीं, मैं आजीव आना मून दिखाई नहीं दे रहा है, सिर्फ बोल रही हूं मास्क पिल रहा है क्या कर बाहर जाने से तो मास्क लगा नहीं बढ़ा ना पता नहीं कब तक लगाना पड़ेगा लिप्स्टिक यूज नहीं कर बादियों इस चक्कर पे, मास्क के चक्कर पे, कब सिचेशन सब ठीक होगा पता नहीं स्विसाइटी आप लोग को एक दिन बाद में ठीक से दिखाऊंगी, जिस दिन, दिन में दिखाऊंगी रात के टाइम पे लाइट तो काफी है, लेकिन रात के टाइम पे फिर भी इतने अच्छे से दिखाई नहीं देगा आप लोग को एक दिन, डिन के टाइम में सौरव भी रहेगा, तो दोनों मिलके एक दिन निकलेंगे तो उस टाइम पर आप लोगों को दिखाऊंगी हमारे पूरे ससाइटी अच्छे से दिखाऊंगी अपलो मुझे बहुत ही आजीव लग रहा है कि मास्क के साथ ऐसे बात करना पर रहा है इन क्या करेंगे जादा दूर नहीं है शॉप जो है वह यही पर है बगल में है इतनी ह हवा चल रही है ना मुझे पता नहीं आप लोगों को ठीक से सुनाई दे रहा है कि नहीं हमारे ससाइटी में ना कुत्ते बहुत हैं स्ट्रीट डॉग गेट बंद होते हैं फिर भी पता नहीं कहीं से एक दो आ जाते हैं देही और ब्रेट लेके मैं आ गई मैंने सोचा नीचे जाड़ी हूं तो थोड़ी तेर वॉक करके आऊंगी आँज हावा चल रही है ना नीचे बहुत अच्छा तो इसलिए इतना जाधा क्राउट है इतना जाधा क्राउट है नीचे फिर मैंने सोचा कि नहीं बबा इतना रिस्क लेके कोई फाइदा नहीं पता नहीं क्या हो जाएगा इससे अच्छा है उपर चली जाती हूं बाद में निकलूंगी बहुत जाधा आज क्राउट है शायद यही वेदर अच्छा है तो इसलि करना है मुझे तो मैं कल क्या बनाऊंगी वो तो आप लोगो को कल ही बता चलेगा तो ठीक है अभी हाँ और मैं नीचे से आखे सारे चीजों को मतलब ब्रेट और दही को बहुत अच्छे से सैनिटाइस कर लिया एंड मैं अपने हाथ को पैड को फेस को भी अच्छे से पढ़ ली ओके आप लोग सब जानती हो फिर भी मैंने एक बड़ बता दिया इनिवेज ठीक है चलिए तो आज का व्लॉग में एपे खतम करती हूं मिलते है ने ने व्लॉग के साथ तब तक के लिए खुश रहिए अच्छे रहिए घड़ पर रहिए सिर्फ रहिए गुड